बीजेपी का फेस कौन होगा, ये एक बड़ा सवाल है। हालांकि फेसलेस ही दो ये चुनाव होने वाला है और यहाँ पर मल्टीपल चॉइसेस होंगी राजस्थान के मतदाताओं के सामने। कांग्रेस की तरफ से गहलोत-पायलट दोनों को ही चेहरे के तौर पर रख दिया गया है, तो यहाँ भी वसुंधरा, गजेंद्र सिंह शेखावत या अन्य जितने भी चेहरे हैं उनको मैदान में उतार दिया गया है। सब अपने अपने क्षेत्रों में काम करें। फिर भी एक बात बीजेपी के खेमे में हमेशा कही जाती है कि वसुंधरा राजे को अगर क्लियरली रख दिया जाए तो क्या वो बेड़ा पार कर सकती हैं, ये समझने जैसा बिंदु है। गहलोत-पायलट के बीच सुलह की अटकलों के बीच बीजेपी के सामने बड़ी चुनौती है। कांग्रेस की ओर से कहा गया कि बिना सीएम फेस के बाद इस बार चुनाव लड़ा जाएगा, मगर सवाल उठ रहे हैं कि बीजेपी का सीएम फेस कौन होगा या वो भी इसी स्ट्रैटेजी पर आगे बढ़ रहे हैं। फिलहाल तो सूबे में बीजेपी के पास जो एक बड़ा चेहरा नजर आ रहा है वो नाम है वसुंधरा राजे का। इनके अलावा कोई चेहरा बीजेपी के पास नहीं है या इतना इफेक्टिव नहीं है जो राज्य की राजनीति में जमीनी स्तर पर वो पकड़ रखता हो जो वसुंधरा राजे सिंधिया रखती हैं। इसलिए सवाल खड़ा होता है कि राजस्थान चुनाव में वसुंधरा राजे क्या लगाएंगी बीजेपी का बेड़ा पार। एक और गुट है शेखावत गुट। राजे गुट के सामने शेखावत गुट की को साधना बड़ी चुनौती है। बीजेपी आलाकमान का वसुंधरा राजे के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर है और हाल ही में अमित शाह की रैली में ऐसे संकेत भी मिले। लेकिन राजे के विरोधी गुट भी इस समय एक्टिव हैं। पीएम मोदी का चेहरा भी जिस पर चुनाव लड़ा जा सकता है वो महत्वपूर्ण है। बीजेपी की ओर से सीएम फेस कौन होगा इस पर सस्पेंस बरकरार है। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत का कहना है कि विधानसभा चुनाव पीएम मोदी के चेहरे पर लड़ा जाएगा, जबकि वसुंधरा राजे कैंप के नेता पूर्व सीएम को ही मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित करने की मांग करते रहे हैं। केंद्रीय मंत्री शेखावत का सीएम फेस को लेकर बयान अमित शाह की उदयपुर की रैली के बाद और पीएम मोदी की बीकानेर रैली के ठीक पहले आया था। शेखावत के बयान के अलग अलग सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। कहा यह भी जा रहा है कि शेखावत बार बार पीएम मोदी के चेहरे का हवाला देकर वसुंधरा राजे को निशाने पर ले रहे हैं। शेखावत का यह भी कहना है कि भाजपा में मुख्यमंत्री का नाम तय करने का काम संसदीय बोर्ड करेगा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और पूर्व अध्यक्ष अमित शाह कई बार कह चुके हैं कि राजस्थान में विधानसभा चुनाव में हमारा चेहरा नरेंद्र मोदी जी होंगे। दुनिया का सबसे लोकप्रिय चेहरा हमारे पास है। शेखावत आगे कहते हैं, मैं जिस विचारधारा से आता हूं उसमें कौन व्यक्ति क्या काम करेगा ये तय करने का काम संगठन करता है। मेरे मार्गदर्शक जैसा काम देंगे वही पूरी ऊर्जा से काम करूंगा। किसी भी क्षेत्र में काम करें, अंततः हमारा काम भारत माता की जय घोष है, जिसे पूरे श्रद्धा भाव से किया जाएगा। गौर कीजिएगा कि राजस्थान की राजनीति में केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन मेघवाल, सतीश पुनिया, ये नाम ऐसे हैं जो वसुंधरा राजे के धुर विरोधी माने जाते हैं। ऐसे में बीजेपी किस पर दांव लगाएगी ये भी देखने वाली बात होगी। उधर केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि आगामी विधानसभा चुनाव बीजेपी किसके चेहरे पर लड़ेगी। राजस्थान में पहले से मुख्यमंत्री का कोई चेहरा घोषित नहीं किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में उन्हीं के चेहरे पर राजस्थान में विधानसभा का चुनाव लड़ा जाएगा। राजस्थान में बीजेपी ने इस बैठक के माध्यम से राजनीति में बड़ा चुनावी संदेश भी दिया है। आखिर बीजेपी का राजस्थान पर फोकस क्यों है? इस साल के अंत में राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना में चुनाव होने हैं। बीजेपी का सबसे ज्यादा फोकस राजस्थान पर है। ऐसा कहा जा रहा है कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बीजेपी की हालत ठीक नहीं है। ऐसे में बीजेपी नेताओं का फोकस राजस्थान पर सबसे ज्यादा है। बीजेपी राजस्थान में गहलोत-पायलट की सियासी अदावत का फायदा लेने के लिए बेचैन दिखाई दी है। राजस्थान में हर पांच साल बाद सत्ता बदलने का ट्रेंड रहा है। सीएम गहलोत का दावा है कि उनकी सरकार रिपीट होगी, जबकि बीजेपी का कहना है कि रिपीट नहीं डिलीट होगी। संगठन महामंत्री बीएल संतोष ने सवाई माधोपुर में बीजेपी के पदाधिकारियों की मीटिंग ली। संकेत साफ है, बीजेपी के लिए राजस्थान अहम है। और आप देखिए, सारे के सारे बड़े दिग्गज नेताओं को राजस्थान में चुनावी समर में उतार दिया गया है। खुद प्रधानमंत्री मोदी ने मोर्चा संभाल रखा है, उनके चेहरे को आगे रखा जा रहा है। लेकिन वो रैलियां कर रहे हैं मध्य प्रदेश में भी, वो रैलियां कर रहे हैं छत्तीसगढ़ में भी, ऐसा नहीं है कि इन राज्यों में नहीं जा रहे हैं, लेकिन जिस अंदाज में उनके, उनका चुनाव प्रचार और बाकी के बड़े नेताओं का जमावड़ा राजस्थान में लग रहा है, कहीं और नहीं है। इस सब के बीच में गजेंद्र सिंह शेखावत ने जिस तरीके से इशारों-इशारों में कहा है, वो कहीं ना कहीं वसुंधरा राजे सिंधिया के खेमे को काउंटर कर रहे हैं। एक बात तो बहुत स्पष्ट है, जैसे दो चेहरों के बीच मुकाबला, अ, कांग्रेस में देखने को मिल रहा है, ऐसे ही दो चेहरों के बीच में मुकाबला बीजेपी में भी देखने को मिल रहा है। वसुंधरा राजे तो बहुत स्वाभाविक उम्मीदवार दिखाई पड़ती हैं, क्योंकि पहले इस पद पर रह चुकी हैं, सबसे बड़ा चेहरा है, शक्तिशाली नेता हैं, आज भी प्रभावशाली मानी जाती हैं। लेकिन गजेंद्र सिंह शेखावत बदलाव के बाद कोई ऐसा ही वरिष्ठ चेहरा आ सकता है। केंद्र में मंत्री हैं, प्रधानमंत्री मोदी के करीबी हैं, अच्छा काम जल शक्ति मंत्रालय में करते रहे हैं, कई योजनाओं को लेकर उतरे हैं। कुल मिलाकर ये दोनों ही चेहरे अपनी जगह पर बहुत दिग्गज चेहरे दिखाई पड़ते हैं। गजेंद्र सिंह शेखावत का यह बयान इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि उनकी दावेदारी को लेकर गाय बगाए चर्चा होती रहती है। खैर, देखना होगा कि जनता सचिन पायलट और अशोक गहलोत को लेकर क्या विचार करती है और क्या इसी स्ट्रैटेजी को स्वीकार करती है जो बीजेपी रख रही है वसुंधरा और गजेंद्र सिंह शेखावत के तौर पर।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में।